तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं लॉ की। और जितने भी कैंडिडेट हैं या एस्पिरेंट्स हैं जो चाह रहे हैं अपना करियर बनाना लॉ में, तो बिल्कुल सही जगह पे हैं। क्यों? क्योंकि ये डेडिकेटेड चैनल है लॉ से रिलेटेड, जिसमें सारी जानकारी कॉलेजेस की, कोर्सेज की या करियर से जुड़ी आपको लॉ की मिलने वाली सबसे पहले। तो सबसे पहले इसको क्या करने का है, सब्सक्राइब कर लेने का और दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि उनका भी भला हो जाए। आज जो हम डिस्कस करेंगे टॉपिक यहाँ पे, वो हम सारे के सारे महाराष्ट्र के कैंडिडेट्स पे फोकस कर रहे हैं एक्चुअली, और उसमें भी अगर हम जाएं तो मुंबई पे बात कर रहे हैं। मुंबई यार हर कोई व्यक्ति जाना चाहता है, उनकी ड्रीम सिटी है। देखो यार हम एक्टिंग के फील्ड में नहीं है, लेकिन जब एक्टिंग वहां इतनी जनता है, लड़ाई झगड़े और बहुत सारी चीजें और करियर की ग्रोथ के ऑप्शंस इतने सारे हैं कि हर दूसरे के लिए वो ड्रीम सिटी हो जाती है। किसी भी प्रोफेशन की बात कर ले, हर दूसरा व्यक्ति अगर मुंबई का नाम आता है, बस अफोर्डेबिलिटी छोड़ दें, अगर उसको सब अफोर्ड हो रहा है तो फिर उसको तो दूसरी ऑप्शंस में मुंबई चाहिए। और आप भी ऐसे अगर स्टूडेंट हैं या कैंडिडेट हैं जो चाह रहे हैं कि हमें लॉ करना है और लॉ के लिए ढूंढ रहे हैं आप कॉलेजेस कौन से अच्छे हो सकते हैं, क्या क्या पैरामीटर्स होने चाहिए, किस किस बेसिस पे आपके पास ऑप्शन है, लेकिन आप चाहते हैं पार्ट टाइम कोर्सेज करना, जी हाँ, तो बिल्कुल सही जगह पे यही वो वीडियो है जिसका आपको था इंतजार। आगे तक देख लेना है और अच्छी लगे तो लाइक शेयर तो करना ही है, दोस्तों में भी बता दीजिएगा ताकि उनका भला हो जाए। मुंबई में आके हम पार्ट टाइम कोर्सेज लॉ से रिलेटेड क्या क्या कर सकते हैं, कौन कौन से ऑप्शन है, चलो देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले हम यहाँ नाम की बात कर ले तो हाँ, ये ये डिस्क्लेमर कहलाता है। ये डिस्क्लेमर इसलिए है कि यार हर दूसरे व्यक्ति की, कैंडिडेट की, एस्पिरेंट की अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं जिनके बेसिस पे वो किसी एक कॉलेज या यूनिवर्सिटी को टारगेट करते हैं। सच्चाई है भाई, मैं करोड़पति व्यक्ति हूं तो मेरे को पैसे की कोई समस्या नहीं है। अगर पैसे की समस्या नहीं है तो मेरे को कोई भी कॉलेज मिले, अच्छे से अच्छा मिले, इंटरनेशनल कॉलेज मिले, कुछ भी मिले, एक्सपोजर अच्छा मिल रहा हो, मैं वहां पर एडमिशन ले लूंगा। लेकिन अगर मेरे परिवार की इनकम इतनी नहीं है कि मैं बड़े हाई फीस वाले जो इंस्टीट्यूशन है उनको अफोर्ड कर पाऊं, तो मैं क्या करूंगा, मैं ऐसे नॉमिनल प्राइस वाले इंस्टीट्यूशन खोजूंगा। तो हर व्यक्ति के अलग अलग पैरामीटर्स हैं और इसीलिए ये जो हम आगे डिस्कस करेंगे इंस्टीट्यूशंस की, इनकी रैंकिंग रैंकिंग पैरामीटर्स अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग हो सकते हैं। सो इस चीज को माइंड नहीं करने का कि सर यार ये पहले नंबर पे लिख दिया आपने, ये दूसरे पे लिख दिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं बस जानकारी दे रहा हूं, ठीक है ना। चलो तो भैया स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ को। सबसे पहले गवर्नमेंट लॉ कॉलेज। अरे यार ये इतना पुराना इंस्टीट्यूशन है कि आजादी भी नहीं मिली थी हमको। हाँ सच्चाई है भाई, उस जमाने की बात है जब अंबेडकर साहब ने जो कानून बनाया है वो यहीं पढ़ के बनाया है। हाँ ये सच्चाई है, वहां के अलमनाई है। <laughs> गवर्नमेंट लॉ कॉलेज 1855, मतलब बिल्कुल शुरुआती समय में जब हमारे यहाँ इवोल्यूशन हो रहा था एजुकेशन का, अंग्रेज ही कर रहे थे, वो सच्चाई है, तो उन्होंने इंस्टीट्यूट स्टैब्लिश करा था ताकि पढ़ाई लिखाई, और यहाँ से अंबेडकर साहब ने भी पढ़ाई करी है, ये याद रखिएगा। मतलब ऐसी पढ़ाई नहीं करी कि बहुत लंबी पढ़ाई करी हो, लेकिन हाँ थोड़ा एक आध कोई कोर्स तो यहाँ से भी किया। पब्लिक इंस्टीट्यूशन तो है ही मुंबई में, ये स्टैब्लिश्ड है। और जीएलसी Government law college Mumbai dot com के नाम से इनकी जो वेबसाइट है वहां जाके भी आप पूरी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। एनआईआरएफ की रैंकिंग मुंबई में अगर बात कर लें तो भैया ट्वेल्थ बेस्ट नंबर पे आता है ये इंस्टीट्यूशन ऑल ओवर India में। और वैसे तो मुंबई में अपन देख लें तो यार नाम चाहता है, हर कोई चाहता है कि यहाँ से मेरे को कोई ना कोई कोर्स करने का मौका मिल जाए। ठीक है भाई, ऑप्शंस तो आपके पास सारे हैं, मतलब हम यहाँ पे बैचलर्स की बात कर लें, मास्टर्स की बात कर लें, लॉ से रिलेटेड ये कोर्स तो करा ही रहे हैं, लेकिन हम यहाँ स्पेशली किसकी बात कर रहे हैं, हम सर्टिफिकेशन या डिप्लोमा कोर्सेज की बात कर रहे हैं, तो वो भी ऑप्शन है। Diploma in cyber law, taxation law, diploma intellectual property law, IP laws जिनको कहा जाता है। और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल इस पर फोकस ज्यादा किया जा रहा है कि आपकी बौद्धिक संपदा को संजो के रखा जाए। ठीक है, चलिए तो ये कोर्सेज हैं इनके पास ऑप्शन। और इनके फीस स्ट्रक्चर की बात कर ले तो फीस स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा नहीं है, बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये में आप ये डिप्लोमा कोर्सेज कर सकते हैं और अपनी प्रोफाइल को इन्हेंस कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि डिप्लोमा कोर्सेज ये वो डिप्लोमा नहीं है कि दसवीं के बाद कर लो, ये पीजी डिप्लोमा है ना, यानी कि आपको अंडर ग्रेजुएशन करनी पड़ेगी, यूजी कोर्सेज के बाद आप ये करेंगे और उसमें भी कुछ एक्सपीरियंस मांगा जाता है कि साल दो साल का एक्सपीरियंस हो तब जाके ये कोर्स आपको करने मिल जाएंगे, क्योंकि इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू के बेसिस पे ही आपको मिल जाती है सारी चीजें और ये प्रोफाइल एनहेंसमेंट के लिए किया जाता है। हाँ, पार्ट टाइम टाइम पास के लिए करना हो तो भी कर सकते हो, लेकिन हाँ मोस्ट ऑफ द पीपल या मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट क्यों करते हैं, ताकि उनकी प्रोफाइल एनहांस हो, एक और जोन या जोनर उनके पास हो जिस पे वो वर्क कर सकें, लॉज में प्रैक्टिस कर सकें। ठीक है ना। चलिए, तो ये ऑप्शंस हैं आपके पास यहाँ इस इंस्टीट्यूशन जो सबसे पुराना इंस्टीट्यूशन माना जाता है लॉ के नाम पर India का। दूसरा केसी लॉ कॉलेज है, ये भी ज़्यादा माना नाम है, आप देखें तो इसके भी सौ साल बाद स्टैब्लिश, वो 1855 में हुआ था, ये 1955 में स्टैब्लिश हुआ था और आज़ादी के बाद हुआ था। प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, याद रखिए। अब आप कहोगे सर यार मतलब, लेकिन नाम अच्छा है, सच्चाई यही है। तो भैया साउथ मुंबई के निवासियों के लिए ये ज़्यादा अच्छा हो सकता है, सुटेबल हो सकता है। बाकी तो यार हमें जाना है तो कहीं भी जा सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पूरी जानकारी के लिए आपको जाना पड़ेगा KC law H S N C dot E D U dot I N. यहां जाके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं, इनसे रिलेटेड क्या क्या ऑप्शंस है और डिटेल में। बाकी देखो, अगर इन पे नहीं जाना तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी मिल जाएगा, जहां फॉर्म फिल कर सकते हैं और पूरी जानकारी अपने लिए बेस्ट क्या होगा इसकी ले सकते हैं, तो उसको भी आप फोकस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ रैंकिंग इनकी थर्टी सेवन्थ है एनआईआरएफ की रैंकिंग 2021 की लॉ रैंकिंग में, सो कहीं से खराब नहीं है। ऑप्शंस देखें क्या क्या ऑप्शन है इनके पास, तो हाँ भाई देखो वो तो है ही, एलएलएम कोर्सेज तो है ही, एलएलबी कोर्सेज तो है ही, लेकिन हम यहाँ चूंकि बात कर रहे हैं so diploma in cyber law, diploma in IPR intellectual property rights, इसके अलावा पीजी डिप्लोमा सिक्योरिटी लॉ और भैया सर्टिफिकेशन कोर्स साइबर लॉ में ये कंडक्ट कराते हैं। फीस स्ट्रक्चर की बात कर ले तो फीस स्ट्रक्चर ऑप्शन में बहुत ज़्यादा है नहीं, मतलब बीस बाईस हज़ार आपकी डिप्लोमा कोर्सेज का है। और अगर हम सर्टिफिकेशन कोर्सेज की बात करें तो चूंकि सर्टिफिकेशन छः महीने या साल भर का ही होता है तो बारह हज़ार करीब कुछ फीस है ऑल टोटल इसकी।
जिसके बेसिस पे आप ये सर्टिफिकेशन कोर्स भी यहाँ से कर सकते हैं। तो भाई बहुत ही नॉमिनल प्राइस में आपका इन्हेंसमेंट हो रहा है, प्रोफाइल का बढ़िया है। रिजवी कॉलेज, भाई ये तो नाम आप सभी ने सुना ही होगा, नहीं सुना तो अभी बता दिया, लेकिन जितनी लॉ वाले एस्पिरेंट हैं अगर वो मुंबई से खोज रहे हैं तो रिजवी का नाम बिल्कुल जानते ही होंगे, और नहीं जानते तो मतलब क्या ही कर रहे हो फिर यार, जान लो। 2002 में ही स्टैब्लिश हुआ है, 20 सालों का अनुभव हुआ है, लेकिन इन्होंने नाम इतना तेजी से अपना बढ़ा है क्यों, इनके परफॉर्मेंस के कारण। प्राइवेट इंस्टीट्यूशन होने के बावजूद इन्होंने ऐसी जगह पे बांद्रा बेस्ट में इनने अपनी लोकेशन बनाई, तो बांद्रा मतलब समझ रहा हो ना, हाँ हाँ हाँ। W W W dot R L C Rizvi law college dot A C dot I N, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पूरी जानकारी आपको इनसे रिलेटेड मिलेगी। और भैया चालीस वे नंबर पे ये लॉ कैटेगरी में आ जाता है, रैंकिंग की बात करें। लेकिन ये मैं सच बताऊं तो ये ऑफिशियल गवर्नमेंट कोई इंस्टीट्यूशन का सर्टिफिकेशन नहीं है, ये प्राइवेट इंडिया टुडे वगैरह की ये रैंकिंग वगैरह लेके आए। प्राइवेट है ना भाई, तो प्राइवेट में नाम ऐसे ही होता है क्योंकि एडवर्टाइज वगैरह करवा के खूब सारा अपना ब्रांडिंग करवा के ये अपना नाम ले लेते हो। ठीक है, क्या करना है, क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास, तो बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे। PG diploma courses intellectual property right, दूसरा साइबर लॉ, ह्यूमन राइट्स, इसके अलावा अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन हो गया, साइबर लॉ में सर्टिफिकेशन हो जाएगा, ह्यूमन राइट में सर्टिफिकेशन हो जाएगा, अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन में भी सर्टिफिकेशन हो जाएगा। ये ऑप्शंस हैं आपके पास रिजवी कॉलेज से। और इनकी फीस स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा नहीं है, बीस हज़ार करीब आपके डिप्लोमा कोर्सेज का है और सर्टिफिकेशन कोर्स दस हज़ार के आसपास का हो जाएगा। तो ये भी ऑप्शन आप रख सकते हैं अपनी बकेट में अगर आप चाहें तो। दूसरा नाम, और ये इनका नाम कौन नहीं जानता, अगर लॉ से आप बिलोंग करते हैं तो मतलब अगर नहीं जानते तो धिक्कार है, बंद कर दो लॉ करना, ठीक है। डॉक्टर अंबेडकर साहब के नाम पर द कॉलेज ऑफ लॉ, बिल्कुल भैया, और ये अच्छा खासा जाना माना नाम शुमार है। पब्लिक इंस्टीट्यूशन 1979 में स्टैब्लिश हुआ। बडाला, बडाला का नाम तो सुने होगा, मूवी तो देखी होगी, नहीं चलो छोड़ो यार तुम क्या ये। बडाला मुंबई में स्टैब्लिश्ड है और Ambedkar law college dot I N, इस पे जाके पूरी जानकारी मिल जाएगी भैया। कंसिस्टेंटली ये अपने आप को बहुत ही अच्छा प्रमोट करता चला जा रहा है लॉ कैटेगरी में समय के साथ साथ, परफॉर्मेंस अच्छा है ना भाई। चलिए कौन से ऑप्शंस आपको कोर्सेज के मिल रहे हैं, तो डिप्लोमा कोर्सेज में IPR, cyber law, human right common ही है लेकिन इंपॉर्टेंट है। दूसरा पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा और देखें तो business law, environmental law, labour law, family से रिलेटेड लॉ के लिए भी ये सारे के सारे डिप्लोमा कोर्सेज ये कंडक्ट करा रहे हैं। फीस स्ट्रक्चर की बात कर ले तो बहुत ज़्यादा नहीं, पच्चीस हज़ार पैंतीस हज़ार में आपके अलग अलग कोर्सेज, वैरायटी ऑफ कोर्सेज हैं, इसलिए तो डिपेंड करता है आप कौन सा कर रहे हैं। पच्चीस से पैंतीस हज़ार में आपका ये कोर्स हो जाएगा। तो भाई क्या दिक्कत है, अगर मुंबई से देख रहे हो ये कोर्सेज करना तो ये सारे ऑप्शंस आपके पास हैं। आखिरी हम देखें तो Jitendra Chauhan college of law, ये जाना माना नाम आपको मुंबई में मिल जाएगा लॉ कॉलेजेस में। और भाई 1977 में स्टैब्लिश, प्राइवेट है लेकिन नाम हो गया है अच्छा खासा, क्योंकि पार्ले विले में बेस्ट में ये स्टैब्लिश है मुंबई में, जिसमें आप वेबसाइट के माध्यम से J C C L dot A C dot I N इसके बेसिस पे पूरी जानकारी वहां भी ले सकते हैं। और अदरवाइज आप अपनी प्रोफाइल पे चाहते हैं कि बेस्ट क्या होगा तो नीचे Profile Analysis Form भी मिल जाएगा, जिसको फिल करके जानकारी आप ले सकते हैं। रैंकिंग देख लें तो सत्रहवें नंबर की रैंकिंग है यहाँ पे, लेकिन ये प्राइवेट रैंकिंग है। देखो यार, गवर्नमेंट रैंकिंग एनआईआरएफ की होती तो मजा आता, लेकिन प्राइवेट क्योंकि ब्रांडिंग कर रहे हैं, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है ना, इनको पैसा भी तो खींचना है अच्छा खासा। क्या क्या ऑप्शन है चलो देख लेते हैं यहाँ पे। सो हम्म, मास्टर डिग्री तो कराएंगे वो ठीक है, हाँ बैचलर भी कराएंगे, हम बात उसकी कर ही नहीं रहे, हम डिप्लोमा कोर्सेज या सर्टिफिकेशन कोर्सेज की बात करें। सो डिप्लोमा कोर्सेज यहाँ लेबर लॉ और लेबर वेलफेयर से रिलेटेड लॉ का, इसके अलावा टैक्सेशन लॉ हो गया, सिक्योरिटी लॉ हो गया और ह्यूमन राइट्स लॉ, ये सारे ऑप्शंस हैं आपके पास यहाँ पे सर्टिफिकेशन और डिप्लोमा कोर्सेज के। फीस स्ट्रक्चर की बात कर लें तो भाई सोलह से बीस बाईस हजार में आपको अलग-अलग कोर्सेज और पीजी डिप्लोमा के आप ये कंडक्ट यहाँ पे करा दिए जाते हैं। सो ये ऑप्शंस पर्याप्त है, मुझे ऐसा लगता है। मुंबई के अंदर पाँच सात ऐसे कॉलेजेस हैं जहां आप टारगेट कर सकते हैं, बकेट में रख सकते हैं और अपनी पैरामीटर्स में मैच कर सकते हैं कि आपके लिए क्या अच्छा होगा। लेकिन याद रखिएगा कि अलग-अलग कॉलेज जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, जैसे महाराष्ट्र में तो एम एच टी सी टी के बेसिस पे आपको मिलते हैं, हाँ क्लैट के स्कोर को भी एक्सेप्ट करते हैं, तो डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाह रहे हो। बाकी पूरी जानकारी नीचे फॉर्म फिल करके भी आप ले सकते हैं। तो भाई मिलेंगे अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.